Hello friends, welcome to JCC English. I hope कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो देखिए, translation जीरो से Advance level तक का है। ये पार्ट ट्वेंटी नाइन है, जिसमें आवाज़ को पढ़ाया जाएगा निवेदन या निमंत्रण सूचक वाक्य। ऐसे वाक्यों के बारे में हम आज सीखेंगे जिसमें निवेदन यानी रिक्वेस्ट का बोध हो। ठीक है, ये भी हमारा क्या होता है, imperative sentence कहलाता है। तो फ्रेंड्स चलिए ऐसे वीडियो को देखने के लिए आज का वीडियो करते हैं हम स्टार्ट। देखिए, अब हिंदी का जो ऑर्डर होगा उसमें कृपा कर या कृपया से शुरू होगा। ठीक है, तब कृपया या कृपा से शुरू होता है तो वहाँ पे रिक्वेस्ट का भाव होता है। ठीक है, करता होगा, सब्जेक्ट होगा आप, बट यह हिडन होगा यानी छिपा हुआ होगा, इसको लिखा नहीं जाएगा, मतलब लिखा भी जा सकता है और नहीं भी लिखा जा सकता है, मतलब जो सब्जेक्ट होगा वह आपका आप ही होगा। ठीक है, you know. उसके बाद धातु होगा, वर्ब होगा, और इस वर्ब में ए या ई ए या ई ए का लगा होगा इस वर्ब में। ठीक है, तो इंग्लिश देखिए, please यूज करना है। please के बाद आपको वर्ब की first form infinitive without to, मतलब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आपको लिखना है, इसके पहले टू का यूज नहीं करना फ्रेंड, राइट। चलिए देखते हैं हम एग्जाम्पल्स को। करा कृपा कर मेरी मदद करें, तो हम क्या लगाएंगे, please हेल्प मी। कृपया फाटक बंद कीजिए, तो क्या हो जाएगा, please क्लोज द गेट। कृपया मेरी बात सुनिए, तो please लिसन टू मी। कृपया कर, कृपा कर अपना वोट मुझे दें, तो इसका हो जाएगा please vote for me, please vote for me, मेरे लिए वोट करें, अपना वोट मुझे दें। उसी तरह से देखिए, कृपया मुझे कुछ रुपए दें, तो देखिए please का हम यूज बाद में भी कर सकते हैं, करा give me some money please, तो अगर हम please को बाद में यूज कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे कामा का यूज करना है। ठीक है, please give me some money या give me some money please. देखिए, एक कप चाय लें या कृपया एक कप चाय लें या एक कप चाय लें, तो have a cup of tea please. चाय लेने के लिए हम हैव का यूज करते हैं। ठीक है, भोजन लेने के लिए हैव का भी यूज हम कर देते हैं। थोड़ा और लीजिए, ठीक है, तो have a little more, have a little more please. ठीक है, कृपया यहाँ, यहाँ हल्ला ना करें, तो क्या हो जाएगा, please don't shout here या don't shout here please, मतलब हम please आगे या बाद में कहीं भी लगा सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। देखिए, आप होगा, सब्जेक्ट होगा आपका, आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता है।
अब बीच में क्या होगा, अवश्य या ज़रूर, ठीक है, अवश्य या ज़रूर। फिर आपका धातु होगा ए, ये, ये का, जिस प्रकार से आप पिछले सेंटेंस में देख चुके हैं। तो यहाँ क्या करना है आपको, आपको please लगाना है, please के साथ डू का इस्तेमाल करना है, ठीक है, please के साथ डू का इस्तेमाल करना, फिर आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखनी है। चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। आप कल अवश्य आएँ, आप कल अवश्य आएँ, तो please do come tomorrow. एक कप चाय जरूर लें, तो क्या हो जाएगा, please do have a cup of tea. आप मुझे ज़रूर याद रखिएगा, आप मुझे ज़रूर याद रखिएगा, ठीक है। देखिए ये आ गया, रखिएगा, ठीक है, तो इसका क्या हो जाएगा, please do remember me. Next example, आप यह फिल्म ज़रूर देखें, तो please do watch this movie. आप गरीबों की मदद ज़रूर करें, तो क्या हो जाएगा, please do help the poor. आप अनुवाद करना ज़रूर सीखें, तो क्या हो जाएगा, please do learn how to translate. देखिए अनुवाद करना ज़रूर सीखें, ठीक है, तो सीखने का लर्न, अनुवाद करने का सीख, अनुवाद करना हाउ टू ट्रांसलेट। तो देखिए ये, ये वाला जो सेंटेंस है हाउ टू ट्रांसलेट, वह अनुवाद करना जानता है, वह इस तरीके के सेंटेंस को डेली स्पोकन सेंटेंस पढ़ाया गया था, उसमें दिया गया है, आप देख सकते हैं जा करके। चलिए देखते हैं अगला, आप सुबह में अवश्य टहलिए, तो please do walk in the morning. I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलिए देखते हैं आज का होमवर्क क्या है। यह आपको जो है कमेंट करके आपको बताना है, ठीक है। आप यह किताब ज़रूर पढ़ें, कृपया यहाँ धूम्रपान मत कीजिए। यह दो सेंटेंस आपको हमें कमेंट करके बताना है और वीडियो कैसा लगा आप बताते रहिए। मिलते हैं हम आपसे अगले पार्ट में, तब तक के लिए गुड बाय।